कई राज्यों में लगातार कई गंटों तक बारिश हुई लेकिन यह बारिश राजिस्थान के सीकर में परिक्षार्थियों की बस के लिए बहुत बड़ी मुसीबत बन गई आपको बतादे अंटरपास में यह बस जाकर पानी में फश गई इस पानी के निकलने का कोई रास्ता नहीं था और परिक्षार्थी भी मही फश गए जिसके बाद क्रेन की मदद से इनको निकाला गया बतादे कि कॉंस्टेबल परिक्षा देने जा रहे परिक्षारतियों से भरी बस ये अंडरपास में फस गई जिसके बाद परिक्षारतियों को क्रेन की सहायता से बाहर निकाला गया कॉंस्टेबल परिक्षा के लिए जा रही थे परिक्षारतियों में बस फसने से उनके चेहरे पर भी गुस्सा साफ नजर आ रहा था बताय जा रहा है कि रेलवे के दोनों अंडरपास मंडावा रोडवा नवलगड पुलिया पर बरसात का पानी जमा हो जाता है जिसको लेकर कई बार इस्थाने लोगों ने रेलवे अधिकारियों वाइस्थाने परशासन से शिकायत की है लेकिन कभी भी इस समस्या पर किसी ने ध्यान नहीं दिया अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रेपोर्टर, पीजियो एडिटर, कैमरा मैं या पर स्क्रिप्ट राइडर तो हमेज संपल्स करें